नमस्कार, India News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पराग गुप्ता। एक नजर फटाफट खबरों पर। हरियाणा का बजट इस बार एक लाख पचपन हजार छह सौ पैंतालीस करोड़ का रखा गया है। सीएम मनोहर लाल ने गणेश वंदना से बजट की शुरुआत की। पिछली बार मनोहर सरकार ने एक लाख बयालीस हजार करोड़ का बजट पेश किया था। पिछले बजट में दस हजार करोड़ की वृद्धि की गई थी। इस बार बजट डेढ़ लाख करोड़ से पार का पेश हुआ। तेरह फीसदी बढ़ोतरी के साथ मुख्यमंत्री ने पेश किया एक, एक लाख पचपन हजार छह सौ पैंतालीस करोड़ का बजट। सीएम ने कहा कि आजादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ को समर्पित है इस बार का बजट। मुख्यमंत्री मनोहर लाल द्वारा टैब के माध्यम से बजट पेश किया गया। विधानसभा सचिवालय द्वारा पहले ही विधायकों को लैपटॉप और टैब लेकर आने के लिए पत्र लिखा जा चुका था। सीएम ने कहा, विधायकों सांसदों से चार सौ दस सुझाव मिले, इनमें से चौवन सुझाव ही बजट से जुड़े थे, बाकी क्षेत्र की मांगों के थे। पूंजी निवेश के जरिए अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाना बजट का मुख्य उद्देश्य है। हरियाणा में कोरोना राहत कोष का गठन किया गया। सीएम ने कहा, कोविड की चुनौतियों के बीच साल दो हज़ार इक्कीस से बाईस का बजट तैयार किया गया। पीएम मोदी के नेतृत्व के कारण ही हम कोरोना से लड़ पाए। कृषि एवं किसानों के आर्थिक विकास के लिए छह हज़ार एक सौ दस करोड़ का बजट, इसमें दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे करोड़ कृषि कल्याण के लिए आवंटित। चार सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए बागवानी, बारह सौ पच्चीस करोड़ पशुपालन डेयरी, एक सौ पच्चीस करोड़ मत्स्य और एक हज़ार दो सौ चौहत्तर करोड़ सहकारिता के लिए दी गई। सीएम ने कहा, प्रदूषण मुक्त खेती की प्राथमिकता है, तीन साल में एक लाख एकड़ क्षेत्र को कवर किया जाएगा। किसान मित्र नई योजना शुरू होगी, एक हजार किसान एटीएम स्थापित किए जाएंगे। हर खेत स्वस्थ खेत विशेष अभियान चलाया जाएगा। मृदा के हिसाब से फसल चयन की सुविधा पर जोर दिया जाएगा। किसानों के घर जाकर मृदा जांच सेवाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। मंडियों, सरकारी भवनों में सत्रह नई स्थैतिक मृदा जांच प्रयोगशाला खुलेंगी। उनसठ मिनी मृदा जांच प्रयोगशाला स्थापित होंगी। एक सौ पंद्रह राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय और महाविद्यालयों का चयन। दो हज़ार इक्कीस से बाईस में कम से कम एक, एक, एक लाख एकड़ भूमि सुधार का प्रस्ताव, पाँच सौ किसान उत्पादक संगठन स्थापित करने का लक्ष्य, चार सौ छियासी किसान उत्पादक संगठन बनाए जा चुके हैं। मार्च दो हज़ार बाईस तक एक हज़ार संगठन स्थापित किए जाएंगे। सीएम ने कहा, बजट में किसानों की आय बढ़ाने पर फोकस, स्वास्थ्य, कृषि और बुनियादी ढांचे की पहचान प्रमुख प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में की गई है। फ्रेमवर्क रिजर्व फंड बनेगा।
2020 से 21 में चौहत्तर दशमलव शून्य एक लाख मीट्रिक टन गेहूँ और सात दशमलव चार नौ लाख मीट्रिक टन सरसों की खरीद हुई। साथ ही छप्पन दशमलव शून्य सात लाख मीट्रिक टन 2020 से 21 में खरीद के लिए उनतीस हजार नौ सौ पचास करोड़ का भुगतान किसानों को किया गया। अन्य हितधारकों को करीब 1800 करोड़ रुपए का भुगतान। सीएम बोले, बजट हरियाणा को तेजी से विकास पथ पर ले जाने वाला होगा। 5080 गांवों में 24 घंटे में बिजली दी जा रही, आगे बाकी गांवों को भी इस योजना में शामिल करेंगे। सीएम ने कहा, 25 प्रतिशत पूंजीगत खर्च और 75 फीसदी राजस्व व्यय होगा। पिछले साल से ग्यारह दशमलव तीन छह फीसदी राजस्व ज्यादा है। दो हजार बीस इक्कीस के दौरान पैंतालीस हजार छियासठ करोड़ स्टेट डेवलपमेंट गोल से संबंधित योजनाओं के लिए आवंटित किए गए राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद के तीन फीसदी के भीतर है। अनुसूचित जाति के लोगों को अदालतों में संपत्ति, कृषि भूमि किराया और आरक्षण से जुड़े मामलों की पैरवी के मिलने वाले ग्यारह हजार रुपये बढ़ाकर बाईस हजार रुपये किए गए। वृद्धावस्था पेंशन पच्चीस सौ रुपए की गई। सामाजिक सुरक्षा पेंशन में दो सौ पचास रुपए की वृद्धि का ऐलान किया गया। जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी के लिए आठ हजार चार सौ तिरासी करोड़ रुपए दिए गए, जिसमें से पांच हजार इक्यासी करोड़ रुपए सिंचाई के लिए दिए गए हैं। मुख्यमंत्री अंत्योदय उत्थान अभियान शुरू होगा। एक लाख निर्धनतम परिवारों की पहचान कर उनकी न्यूनतम आर्थिक सीमा एक दशमलव आठ शून्य लाख तक पहुंचाने का कदम उठाएंगे। सामाजिक सुरक्षा पेंशन पच्चीस सौ रुपए की गई। अनुसूचित जाति को कानूनी मामलों की पैरवी के लिए अब सरकार बाईस हजार रुपए देगी। मुख्यमंत्री अंत्योदय उत्थान अभियान 2025 तक चलाया जाएगा। सीएम ने कहा, उम्मीद है तब तक गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाला कोई परिवार नहीं बचेगा। एसवाईएल नहर के निर्माण के लिए 100 करोड़ का प्रावधान किया गया। नूंह को पेयजल उपलब्ध कराने के लिए 100 क्यूसेक की मेवात फीडर नहर का निर्माण होगा। पिंजौर और गुरुग्राम दोनों को फिल्म सिटी की तरह विकसित किया जाएगा। हिसार, करनाल, पिंजौर और नारनौल के हवाई अड्डों पर लाइट लैंडिंग की व्यवस्था होगी। डाटा सेंटर नीति बनेगी। बोर्ड निगमों और यूनिवर्सिटी में पूरी तरह से ई ऑफिस बनेंगे। 6000 सोलर एलईडी स्ट्रीट लाइट, 12 what की 5000 एलईडी सोलर स्ट्रीट लाइट और सीसीटीवी कैमरा वाली 1000 हाई मास सोलर लाइट भी राज्य में लगाई जाएंगी। अंबाला, करनाल, हिसार, रेवाड़ी, फरीदाबाद और गुरुग्राम में परिवहन वाहनों की फिटनेस के लिए 6 सेंटर बनेंगे। नई शिक्षा नीति के तहत इक्कीस हजार नौ सौ बासठ आंगनबाड़ी में सरकारी सरकार स्कूल से पहले शिक्षा देगी। एक हजार एक सौ पैंतीस प्ले स्कूल मार्च 2021 से शुरू होंगे। दूसरे चरण में दो हजार आठ सौ पैंसठ आंगनबाड़ी केंद्रों को प्ले स्कूल में अपग्रेड किया जाएगा।
दो चरणों में 500 क्रे संचालित किए जाएंगे। 2020 से 21 में एक सौ बयासी क्रे स्वीकृत हैं। 2021 से 22 में 318 केंद्र भी शुरू किए जाएंगे। हरियाणा में सर्वसमावेशी बीमा योजना शुरू होगी। बीमा योजना के लिए 2021 से 22 में दस हजार सात सौ अट्ठानवे करोड़ का प्रावधान किया गया है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण के लिए 4,606 करोड़ का बजट, जिसमें 2,136 करोड़ चिकित्सा शिक्षा एवं अनुसंधान, 315 करोड़ रुपए आयुष, 238 करोड़ रुपए कर्मचारी बीमा एवं स्वास्थ्य देखभाल के लिए दिए गए हैं। हरियाणा में 350 चिकित्सा अधिकारियों और 60 दंत चिकित्सकों के पद भरे जाएंगे। हर सिविल अस्पताल में 200 बेड उपलब्ध करवाए जाएंगे। 5 लाख रुपए तक की सालाना आय वाले परिवारों को अनुपातिक आधार पर लाभ दिया जाएगा। 1000 हेल्थ वेलनेस सेंटर शुरू होंगे। कैथल के राजौंद और हिसार के सियाज सियाई में एसटीपी स्थापित किए जाएंगे। सीएचसी में अल्ट्रासाउंड और बाकी डायग्नोस्टिक सेवाओं का विस्तार होगा। हर जिला अस्पताल में आईसीयू और प्राइवेट रूम स्थापित होंगे। कर्मचारियों, पेंशनर और उनके आश्रितों को इंडोर इलाज के लिए हरियाणा कैशलेस स्वास्थ्य योजना का विस्तार किया गया। पाँच हजार इक्यासी करोड़ सिंचाई और तीन हजार चार सौ दो करोड़ जन स्वास्थ्य विभाग के लिए आवंटित। महाराजा अग्रसेन मेडिकल कॉलेज अग्रोहा में कैंसर विज्ञान केंद्र स्थापित किया जाएगा। अनुबंध आधार पर 100 आयुष सहायकों और 22 आयुष कोच की भर्ती होगी। परिवहन वाहनों की फिटनेस को लेकर 6 केंद्र बनाए जाएंगे। इनमें अंबाला, करनाल, हिसार, रेवाड़ी, फरीदाबाद और गुरुग्राम शामिल हैं। फिलहाल सिर्फ रोहतक में एक केंद्र है। परिवहन को 2408, वन विभाग को 443 और पर्यावरण के लिए 14 करोड़ रुपए। 2025 तक ऊष्मान केंद्र से 50% छात्रों को व्यावसायिक शिक्षा देने का लक्ष्य। पॉलिटेक्निक मानेसर में इंजीनियरिंग प्रौद्योगिकी संस्थान बनेगा। एमडीयू और केयू में केजी से पीजी प्रणाली शुरू होगी। 20 करोड़ रुपए आवंटित होंगे। कॉलेज और यूनिवर्सिटी में एल्यूमनी सप्ताह आयोजित होंगे। खेलो इंडिया गेम्स 2021 के लिए पंचकुला के ताऊ देवीलाल स्टेडियम में हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल के नए मैदान बनाए जाएंगे। पंचकुला में राज्य स्तरीय चोट उपचार पुनर्वास केंद्र स्थापित होगा। आयुष्मान भारत योजना का दायरा बढ़ाया। आयुष्मान भारत योजना का लाभ 8 और श्रेणियों को मिलेगा। शिक्षा क्षेत्र को 18,140 करोड़ आवंटित की गई। बीते बजट की तुलना 17.8 करोड़ की वृद्धि की गई।
प्राथमिक शिक्षा के लिए नौ हज़ार चौदह करोड़ रुपए और माध्यमिक शिक्षा के लिए पाँच हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ रुपए आवंटित किए गए। उच्चतर शिक्षा में दो हज़ार सात सौ तिरानवे करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया, तो वहीं तकनीकी शिक्षा के लिए सात सौ पाँच करोड़ रुपए आवंटित किए गए। सरकारी स्कूलों में 700 करोड़ से डिजिटल क्लासरूम बनाने के साथ टैबलेट का प्रावधान होगा। 2025 तक राष्ट्रीय शिक्षा नीति को पूर्ण रूप से लागू करने का लक्ष्य है। पहली से तीसरी तक के चौरासी सौ स्कूलों के छह लाख छात्रों को प्रारंभिक भाषा और गणितीय कौशल दिया जाएगा। नौवीं से बारहवीं तक के सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा मिलेगी। एक सौ बानवे करोड़ रुपए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए आवंटित किए गए। विश्वकर्मा कौशल यूनिवर्सिटी में नौवीं से आगे के छात्रों को दाखिला के लिए फीडर स्कूल बनेगा। विश्वकर्मा कौशल रथ नाम से मोबाइल आईटी लैब विकसित की जाएगी। पीएचडी के लिए अनुसंधान डिग्री कार्यक्रम शुरू होगा। सक्षम युवा योजना संशोधित होगी। हरियाणा में 18 से 60 साल के 8.36 लाख बेरोजगार हैं। इनमें से 20 से 35 साल के बेरोजगारों को रोजगार के लिए कुशल बनाया जाएगा। 2021 से 22 में निजी क्षेत्र में हरियाणा के युवाओं को न्यूनतम पचास हजार नौकरियाँ दी जाएँगी। दो हज़ार इक्कीस से 22 में सिकरौना, फरीदाबाद, इंद्री, करनाल और सिरसा में तीन नए आईटीआई शुरू किए जाएँगे। श्रम विभाग को 1823 करोड़ आवंटित किए गए। श्रम विभाग के बजट में 40 फीसद की वृद्धि हुई है। पटौदी बाईपास समेत गुरुग्राम पटौदी रेवाड़ी सड़क के चार मार्गीय का काम 2021 से 22 में किया जाएगा। कैथल जींद हांसी सड़क को राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित कर चार मार्गीय बनाने का प्रस्ताव। पिंजौर और गुरुग्राम फिल्म सिटी के तौर पर विकसित होंगे। हिसार, करनाल, पिंजौर और नारनौल में हवाई अड्डों पर नाइट लैंडिंग हो सकेगी। हरियाणा हाउसिंग बोर्ड की जमीन पर बीस हजार मकान बनाए जाएँगे। प्रधानमंत्री आवास योजना के क्रियान्वयन के लिए नोडल विभाग बनाया जाएगा। दक्षिण हरियाणा में एक नया दुग्ध संयंत्र स्थापित किया जाएगा। इसकी क्षमता तीन लाख लीटर पैकिंग हर रोज की होगी। पशुधन और पोल्ट्री रोग डायग्नोसिस के लिए हिसार, सोनीपत और पंचकुला में आरटीपीसीआर के लिए तीन बायोसेफ्टी लेवल टू प्रयोगशाला स्थापित की जाएँगी।
एक दशमलव आठ शून्य लाख रुपए प्रति वर्ष आय और पांच एकड़ प्रति परिवार तक की कुल जोत वाले परिवारों को सालाना छह हजार रुपए की वित्तीय मदद मिलेगी। जून 2021 तक राज्य परिवहन में मैनुअल टिकट प्रणाली की जगह अब ओपन लूप टिकटिंग सिस्टम और जीपीएस सिस्टम शुरू किया जाएगा। 124 इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएंगी। बजट में पुलिस विभाग को पाँच हजार सात सौ उनासी, नगर एवं ग्राम योजना विभाग को एक हजार एक सौ इक्कीस, पर्यटन को एक सौ तेरह, खनन को तिहत्तर, पुरातत्व और अभिलेखागार को एक सौ तैंतालीस, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग को दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए आवंटित किए गए। पूर्व सैनिकों के लिए समेकित, समेकित सैनिक सदन सात जिलों में बनेंगे। रक्षा बलों में भर्ती होने के लिए युवाओं को प्रोत्साहित किया जाएगा। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी, तकनीकी कार्य प्रशिक्षण अकादमी स्थापित करने के पर विचार किया जाएगा। हरियाणा में पुलिस बल में महिलाओं की संख्या बढ़ाकर 15% करने की योजना है। गुरुग्राम में महिला बटालियन, हिसार में पुलिस प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किए जाएंगे। भिवानी का लुहारू किला, तिगड़ाना हड़प्पा स्थल, फतेहाबाद का कर्णकोट, फरीदाबाद में रानी की छतरी, नूंह का पुराना तहसील भवन, मकबरा परिसर, ताबड़ू समेत कई जगहों को सरकार अपने संरक्षण में लेगी। ग्रामीण क्षेत्रों में स्ट्रीट लाइट की सुविधा दी जाएगी। 2021 से 22 के दौरान 6000 सोलर एलईडी लाइट, 12 वाट की 5000 LED solar street light, CCTV camera वाली 1000 high mast LED solar light लगाई जाएंगी। गौशाला में 2021 से 22 के दौरान 1200 किलोवाट क्षमता के सौर ऊर्जा संयंत्र लगाए जाएंगे। 330 गौशालाओं में उन्नीस सौ इक्यानवे किलोवाट की क्षमता के सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की योजना है। ओलंपिक में चुने गए खिलाड़ियों के लिए 5 लाख अग्रिम राशि दी जा रही है। साथ ही खिलाड़ियों की आहार राशि 150 से 250 की गई। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 की मेजबानी इस बार हरियाणा करेगा। खेलो इंडिया में 25 तरह की स्पर्धा होंगी। 10,000 से अधिक खिलाड़ी और अधिकारी शामिल होंगे। अंबाला में इंटरनेशनल स्विमिंग पूल और फुटबॉल ग्राउंड निर्माणाधीन है। ताऊ देवीलाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल के नए मैदान का प्रस्ताव। सरकारी और निजी स्कूलों में दो सौ सत्तानवे खेल नर्सरियां चल रही हैं। खिलाड़ियों के पुनर्वास के लिए पंचकुला में राज्य स्तरीय केंद्र और रोहतक, गुरुग्राम, करनाल, हिसार में चार मंडल स्तरीय पुनर्वास केंद्र। समाज में लोगों की तंदुरुस्ती को लक्षित करते हुए सरकार के सभी के लिए खेल विजन का मूल उद्देश्य खेल को विकसित करना और खिलाड़ियों को प्रशिक्षित करने पर जोर है।
छोटी उम्र से ही प्रतिभाशाली खिलाड़ियों की पहचान करना और उन्हें तराशना, खिलाड़ियों के लिए रोजगार पैदा करना, विभिन्न विकास कार्यक्रम को लागू करना। विपक्ष को रास नहीं आया मनोहर सरकार का बजट, विधानसभा में ही बोले भूपेंद्र सिंह हुड्डा, खोदा पहाड़ निकली चूहिया, किरण चौधरी ने बताया जुमलेबाजी, आफ्ताब समेत दूसरे विधायकों ने भी घेरा। सीएम मनोहर लाल ने बजट पेश करने के बाद कहा, बजट कोरोना काल में बनाना कठिनाई भरा था, पर फिर भी एक लाख पचपन हजार करोड़ का बजट हमने पेश किया। सीएम ने कहा, फिस्कल डेफिसिट को की सीमा को बढ़ाने नहीं दिया गया, हमारे रेवेन्यू कम हुए हैं पर इतने नहीं कि ज्यादा फर्क पड़े, कुछ चीजों को सुधारने का काम किया गया है। किसान के नाते हमने कई कदम उठाए, पहले कुछ खेत का सैंपल लिया जाता था, लेकिन अब हर खेत का सॉइल हेल्थ सैंपल लिया जाएगा, जिसे लेबोरेटरी में भेजकर ये देखा जाएगा कि किस फसल के लिए उर्वरकता कितनी है। जैविक खेती, जीरो बजट खेती के विस्तार को और भी आगे बढ़ाएंगे। सीएम मनोहर लाल ने कहा, तीन लाख एकड़ का टारगेट रखा गया है। सीएम ने कहा कि लाल डोरा अंग्रेजों के समय की प्रथा थी, अब प्रदेश के पांच हजार गांव को लाल डोरा मुक्त करने की प्रक्रिया चल रही है। शहरों की अवैध कॉलोनी को नियमित करने के लिए सर्वे चल रहा है, साथ ही प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा रहा है। हर शहरी संपत्ति की आईडी बनाई जा रही है ताकि सेंट्रलाइज्ड ढंग से तमाम चीजें, चाहे प्रॉपर्टी टैक्स इत्यादि का रिकॉर्ड रखा जा सके। गांवों की पंचायतों को सेल्फ रिलायंट बनाया जा रहा है। सीएम मनोहर लाल ने कहा कि सरकार ने पांच फाइव एस पर काम किया है, शिक्षा, स्वास्थ्य सुरक्षा, स्वावलंबन और स्वाभिमान। कृषि मंत्री जेपी दलाल ने कहा कि यह बजट शानदार है, किसानों की आय दोगुनी करने का सरकार का लक्ष्य है, इस बजट से सभी को फायदा होगा। बीजेपी विधायक सुभाष सुधा ने बजट की तारीफ करते हुए कहा कि यह बजट हर वर्ग के हित में है। सीएम मनोहर लाल के नेतृत्व में हरियाणा लगातार आगे बढ़ रहा है। बजट पर नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि मैंने ढाई घंटे का लंबा बजट आज तक नहीं देखा, इस बजट का कोई विजन नहीं। हुड्डा ने कहा, बजट से लोगों को भ्रमित किया गया, महंगाई से राहत नहीं मिली, पेट्रोल डीजल की कीमतों से राहत नहीं मिली। हुड्डा ने कहा, एक लाख का कर्ज अपने सिर लेकर एक बच्चा पैदा होगा, किसानों की लागत बढ़ रही है।
भूपेंद्र हुड्डा ने कहा कि गरीब किसानों और मजदूर को इस बजट से किसी को कोई राहत नहीं, सरकार ने लोगों की उम्मीद को तोड़ा। खिलाड़ियों पर बोलते हुए हुड्डा ने कहा कि खिलाड़ियों के लिए इस बजट में कुछ नहीं, साथ ही शिक्षा का बजट कम कर दिया गया। अविश्वास प्रस्ताव पर हुड्डा ने कहा कि सदन में सभी की असलियत सामने आ गई, हमारा मकसद लोगों के सामने सच्चाई सबके सामने लाना था। बजट के बाद सीएम मनोहर लाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसके बाद सीएम मनोहर लाल और नेता विपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने आपस में हाथ मिलाया। किसानों की इस बजट को लेकर मिलीजुली प्रतिक्रिया मिली है। किसानों ने सॉइल टेस्टिंग लैब स्थापित करने और भंडारण की क्षमता बढ़ाने की सरकार के फैसले का स्वागत किया है। किसानों ने कहा कि किसान आंदोलन को देखते हुए जो किसानों को इस सरकार के बजट से उम्मीद थी, ऐसा इस बजट में कुछ भी नहीं है। किसानों ने इस बजट को केवल आंकड़ों का खेल बताया। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन से मुझे दीजिए इजाजत। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए India News.